Hello students, welcome to Real Concept. आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं vectors का सिक्स पार्ट, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमारे किस पे आया है, हमारे स्केलर प्रोडक्ट पे आया है, यानी कि डॉट प्रोडक्ट पे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बने हैं उनको हम आज लोग देखने वाले हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में अगर हम पहले क्वेश्चंस की बात करें तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन ये कहता है कि अगर हम किसी एक प्रोडक्ट को अगर हम उसका मैग्नीट्यूड निकालें, अगर आप अभी तक समझ लो एक तरीके से कुछ नहीं समझ पाए हो तो इस, इस क्वेश्चन के थ्रू अभी समझ जाओगे बिल्कुल कि अगर मान लो एक मार्क का अभी क्वेश्चन मैं कह रहा हूँ 2019 का मैं क्वेश्चन उठा के लाया हूँ कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके बनते हैं। आज हम छः नंबर के क्वेश्चन देखने वाले हैं 2019 का। ठीक है, यानी 2019 में जो क्वेश्चन आया था, ये पहला वाला मैं कह रहा हूँ 2019 में जो क्वेश्चन बना है, ये कह रहा है कि if, if vector A is equal to, vector A क्या कह रहा है, three I, three I cap plus four J cap plus three K cap. ठीक, ये हमारे एक वेक्टर दिया है। Then find, then find mod of vector A, यानी कि ये हो गया हमारा वेक्टर ए। ठीक, अगर हम मॉड ऑफ ए यानी इसका मैग्नीट्यूड निकालना चाहते हैं तो मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड आउट करेंगे, हमें पता है स्टूडेंट्स कैसे फाइंड आउट करना है, बहुत ही इजी। एक नंबर का, एक नंबर का भाई, एक नंबर कहाँ छोड़ने वाले हो, सीधे सीधे क्या करने वाले हो, mod of A is equal to under root, क्या करना है, पहले वाले का स्क्वायर, दूसरे वाले का स्क्वायर, तीसरे वाले स्क्वायर, जोड़ दो सब, यानी पहले वाले का स्क्वायर नौ, फिर उसके बाद सोलह, फिर उसके बाद नौ, ये कितना हो गया स्टूडेंट्स, ये हमारा हो गया, अ, ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन, ये हो गया थर्टी फोर, सॉरी थर्टी फोर, ठीक, अंडर रूट थर्टी फोर। अब बताओ स्टूडेंट्स, क्या ऐसे क्वेश्चंस नहीं सॉल्व कर पाओगे? ये बेसिक क्वेश्चंस एक नंबर का, वो भी 2019 का। चलो ये तो 2019 का हो गया। चलो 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 एक क्वेश्चन और देखते हैं स्टूडेंट्स, 2019 का कितने नंबर में है भाई, ये है हमारा पाँच नंबर में। चलो देखते हैं, ठीक, चलो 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 पाँच नंबर का भी क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, ये हमारा है क्या 2019 का, मार्क कितना है इसका फाइव। ठीक, चलो ये क्या कह रहा है कि if the vectors, if the vectors two I cap plus J cap plus K cap, ठीक, and I cap minus four J cap, फिर उसके बाद हमारा क्या है, प्लस लैम्डा कैप के, के कैप, ठीक है, lambda K cap are perpendicular, मतलब अगर ये परपेंडिकुलर है स्टूडेंट्स, परपेंडिकुलर, ठीक, अगर ये परपेंडिकुलर है वो भी किसके, टू ईच अदर, ठीक, अगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, ये है ए और ये है बी, अगर ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर है वेक्टर ए और ये है वेक्टर बी, अगर ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, then, then we find, then find the, हाँ, फाइंड द लैम्डा, यानी कि ये जो बीच में लैम्डा दिया है, यहाँ ये जो लैम्डा दिया है इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है। अब हमें पता है कि इसका क्या मतलब होता है, हमें क्या पता है स्टूडेंट्स, हमें पता है कि अगर हम वेक्टर दो दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं तो इसका वैल्यू मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होने वाला है, डॉट प्रोडक्ट करने के बाद इसका वैल्यू सीधे सीधे जीरो आने वाला है, क्योंकि theta is equal to zero मतलब 90 डिग्री, और जब 90 डिग्री तो हमें पता है cos 90 is equal to one zero, ठीक है। अब जब जीरो आ जाएगा तो उसका वैल्यू किसी भी चीज़ में मल्टीप्लाई करो सारे वैल्यू जीरो आने वाले हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं, तो हम क्या जानते हैं sir, vector A dot vector B is equal to A B cos theta. अगर हमें दिया है theta is equal to 90 degree, ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, then we can say A B cos 90 degree it means is equal to zero, right. ये हो गया जीरो, ठीक, जीरो हो गया, ठीक। तो हम इसको डायरेक्टली ऐसे नहीं लिख सकते, इसको डायरेक्टली हम क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि vector A dot vector B is equal to zero, ठीक। तो अब हम इस फार्मूले पे इसको रखने वाले हैं, अगर इस वेक्टर का और इस वेक्टर का मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू जीरो आने वाला है। तो अब क्या करने वाले हैं स्टूडेंट्स, अब इस वेक्टर को इस फार्मूले पे हम लोग अप्लाई करेंगे। क्या करना है, सीधे सीधे हम क्या करेंगे, इसको इधर देखना, two I cap plus J cap plus K cap, ठीक, ये एक ब्रैकेट में, फिर डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा हमारा, I cap minus four J cap plus lambda K cap, ठीक, ये हो गया हमारा dot product is equal to zero. अगर अब यहाँ से क्या हो जाएगा, अब इसको सॉल्व करने के बाद आपको क्या निकालना है, अब आपको निकालना है वैल्यू ऑफ लैम्डा। अब इसको जब हम, हमें पता है क्या करना है, अब इसको सॉल्व करो, यानी कि अब जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा क्या, इसको मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई कैसे होगा, हमें पता है डॉट प्रोडक्ट का मल्टीप्लाई कैसे होता है, आई में आई का मल्टीप्लाई, जे में जे का मल्टीप्लाई, के में के का मल्टीप्लाई, ठीक। अब क्या करना है, डायरेक्ट क्या करते हैं, टू आई कैप का स्क्वायर, ठीक, फिर प्लस ये हो जाएगा प्लस या प्लस नहीं बल्कि माइनस हो जाएगा, क्योंकि आई यहाँ प्लस जे है और यहाँ four minus four J cap का स्क्वायर, ठीक। फिर उसके बाद क्या होने वाला है, ये हमारा हो गया प्लस लैम्डा के कैप का square is equal to zero. अब हमें पता है कि हमें पता है आई कैप का square is equal to J cap का square is equal to K cap का square is equal to one, right, हमें ये पता है। तो हम यहाँ क्या करते हैं, पुट कर देते हैं, ये हो जाएगा दो माइनस चार plus lambda is equal to zero. अब हमें पता है ये हो जाएगा लैम्डा इज इक्वल टू दो। मज़ा आया स्टूडेंट्स? मुझे लग, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को ये देखने के बाद आपको कहीं भी कोई दिक्कत रही होगी, क्योंकि ये क्वेश्चन भाई पाँच नंबर फ्री में, क्या मतलब है, इतना सीखने के बाद आपको ये भी नहीं आया तो फिर क्या आया। इतनी भा, भारी भरकम हम लोग प्रॉपर्टीज पढ़े हैं, और वो भी अच्छे अच्छे नॉलेज के साथ कि हाँ उसकी इतनी इतनी सी भी चीज़ जो है बची नहीं हुई है, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग देख लिए। तो अब चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। भाई पाँच नंबर का क्वेश्चन आपको मिल गया, ठीक। अब क्या करना है, अब बस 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 मेहनत करते रहो स्टूडेंट, बस ऐसे ही लगे रहो लगातार, ठीक, मज़ा आ जाएगा आपको। पूरा सिलेबस फरवरी तक ख़त्म हो जाएगा किसी भी हालत में, मैं गारंटीड के साथ कह रहा हूँ। गारंटी मतलब समझते हो ना, लेने की है भाई औकात हमारे अंदर, ठीक है, लेते हैं हम गारंटी किसी चीज़ की, ठीक, उसको पूरा करने की क्षमता रखते हैं हम। एक एक दिन में चाहे तो दो चार चैप्टर कंप्लीट करवा दें, लेकिन आपकी क्षमता के अनुसार हम थोड़ा लो चल रहे हैं, ठीक है। चलो तो अब हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, ये है if, oh my god, if क्या है, vector A is equal to क्या कह रहा है, three I minus two J plus K, three I minus two J two J plus K cap, ठीक। उसके बाद वेक्टर बी कह रहा है कि टू थ्री माइनस के, चलो वेक्टर बी कह रहा है, क्या कह रहा है, टू आई, ठीक है, plus three J minus K cap, ठीक। अब क्या कह रहा है, then find angle between A and B, ओहो, then find angle between A and B, ठीक, ए और बी के बीच में एंगल फाइंड करना है। अब ये सर, अब ये सारे क्वेश्चन आपने तो करवाया ही नहीं, क्या बात है, बताया नहीं कि कैसे फाइंड करना है, तो अब बता रहे हैं। हालांकि मैंने बता दिया है, लेकिन उस जगह उस पॉइंट पे आपको समझ में आना चाहिए। चलो आओ देखते हैं कैसे। हमें पता है, क्या पता है सर, हमें पता है कि vector A dot vector B is equal to A B cos theta होता है। यहाँ पर अब क्या करते हैं, सीधे सीधे क्या करना है, क्या करना है, ध्यान से देखना। Cos theta is equal to इस वाले पोर्शन को इधर ले जाओ तो vector A dot vector B divided by क्या हो जाएगा, mod of vector A into mod of vector B. यानी कि हम क्या ए बी को ही क्या लिखते हैं, ये लिखते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इनका, इनका मल्टीप्लाई निकालना है और उसके बाद मॉड ऑफ वेक्टर ए निकालना है, मॉड ऑफ वेक्टर बी। तो एक काम करते हैं, पहले मॉड ऑफ वेक्टर ए निकाल लेते हैं। मॉड ऑफ वेक्टर ए क्या कहलाता है हमारा, इसका स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा क्या, six plus four plus one, ये हो गया हमारा क्या, अंडर रूट इलेवन, राइट। हमें पता चल गया। चलो मॉड ऑफ बी, क्या बात है, बी का बताओ, तीन, दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, राइट, आ, तीन का स्क्वायर सॉरी नाइन होगा ना, सॉरी सॉरी सॉरी, ये हो गया fourteen, under root fourteen, sorry. चलो तो अब क्या है, ये दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर यानी चार प्लस तीन नौ, ठीक है। फिर उसके बाद ये माइनस एक का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस वन, फिर वही अंडर रूट कितना आ जाएगा, ठीक आ गया। अब मॉड ए मॉड बी पता चल गया। अब हमें क्या पता करना है, अब हमें पता करना है vector A dot vector B is equal to, अब हमें क्या करना है, इनका मल्टीप्लाई करो, three I cap minus two J cap plus K cap, ठीक। फिर उसके बाद ये हो जाएगा डॉट में, डॉट में क्या आ जाएगा हमारा, two I cap plus three J cap plus minus K cap, ठीक। अब इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई आई में आई का, जे में जे का और के में के का, ठीक है। ये हो गया क्या, सिक्स आई कैप का स्क्वायर, ठीक। फिर उसके बाद ये हो गया माइनस सिक्स जे कैप का स्क्वायर, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, माइनस के कैप का स्क्वायर, ठीक। ये हो गया हमारा क्या, सिक्स माइनस सिक्स, ये हो गया माइनस वन, माइनस वन आ गया। अब जब हमें पता है कि स्टूडेंट्स की वो ये आ गया माइनस वन, तो अब क्या करना है, हमें क्या रखना है, cos theta is equal to vector A dot vector B divided by mod of vector A dot mod of vector B. अब क्या करना है, मॉड ये क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये, ये मल्टीप्लाई के कितने में आ गया, minus one divided by Divided by under root fourteen multiplied by under root fourteen. हमें पता है किसी चीज़ का स्क्वायर क्या हो जाएगा, अंडर रूट हट जाएगा, यानी कि माइनस वन बाई फोर्टीन। अब इतना हो गया तो हमें क्या लिखना है डायरेक्ट, अब थीटा इज इक्वल टू क्या लिखना है, theta is equal to cos inverse क्या हो गया माइनस वन बाई फोर्टीन, क्या हो गया स्टूडेंट्स आंसर, सीधे सीधे angle between A and B. इस तरीके के क्वेश्चंस हमें पता है सीधे सीधे स्टूडेंट्स की पाँच नंबर में फिक्स बनेगा, ठीक है। अगर बनेगा तो आप महान तो हैं ही, कर जाएँगे आराम से, ठीक। चलिए तो तीसरा क्वेश्चन हो गया। चलो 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 जल्दी से जल्दी से, हमारे पास टाइम की कमी है और ख़त्म बहुत ढेर सारा करना है, एक एक यूनिट पूरा कंप्लीट कर देंगे, टेंशन काहे ले रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, ध्यान से देखना बस, ध्यान से देखना बस स्टूडेंट्स। ये है, कह रहा है कि फाइंड द प्रोडक्ट ऑफ, क्या बात है, क्या बात है, find the product of, product of two plus I cap, फिर उसके बाद dot product two minus I cap. क्या बात है, इसका प्रोडक्ट नहीं सॉल्व कर पाओगे स्टूडेंट्स, कितना आंसर आने वाला है बताओ। A plus B A minus B multiply कर दो, क्या आने वाला है भाई, इसमें इसका स्क्वायर, मतलब इसमें इसका मल्टीप्लाई और इसमें इसका मल्टीप्लाई करो, ये हो गया क्या, चार माइनस ओ माइनस आई कैप का स्क्वायर, आई कैप का स्क्वायर, राइट। ये हो गया चार माइनस एक बराबर तीन। कितना छोटा आंसर, ये ऐसे क्वेश्चन से एक नंबर में आते हैं स्टूडेंट्स, याद रखना हमेशा, ठीक, देखे ही हो। चलो चलो क्वेश्चन नंबर पांचवा, क्वेश्चन नंबर पांचवा क्या कह रहा है, कह रहा है कि if vectors A and B are perpendicular find P. Oh my god, वही एक तरीके से वही क्वेश्चन फिर से आ गया स्टूडेंट्स। जैसे अभी लैम्डा फाइंड आउट करना था वैसे ही पी करना था। चलो ये क्वेश्चन हम आपके लिए एक काम करते हैं, ये क्वेश्चन हम आपके लिए दे देते हैं होमवर्क, आप इसको करो, ठीक है। क्या कह रहा है, इफ वेक्टर ए बराबर क्या है हमारा, वेक्टर ए बराबर two I, two I cap plus three J cap, ठीक। फिर उसके बाद ये हो गया हमारा प्लस सिक्स के कैप, ठीक। And vector B is equal to क्या हो गया हमारे पास, three I, three I cap plus P J cap, फिर उसके बाद ये क्या कह रहा है, पी जे कैप, और उसके बाद ये कह रहा है प्लस टू के, हम्म, टू के are perpendicular, perpendicular to each other, ठीक। Then Find value of P. Value of P, P find करना है स्टूडेंट्स, कैसे करना है मैंने बता ही दिया था किस तरीके से करना है। क्या करना है हमें, परपेंडिकुलर होगा तो vector A dot vector B is equal to zero. ये हो गया आपका हिंट, ठीक, ये हो गया आपका हिंट, ठीक। अब हिंट मिल गया है आपको, क्या करना है, इसका और इसका मल्टीप्लाई करो, फिर उसके बाद पी का वैल्यू निकाल लो, ठीक। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक, और प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा जितना जितना प्रैक्टिस कर सकते हो उतना प्रैक्टिस कर लेना। और ये, ये समझ लो एक तरीके से बहुत ही जल्दी ख़त्म होने वाला है आपका ये सारा सिलेबस, ठीक है। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much and take care.